हेलो अबरिवन दिसे शिवांगी वेलकॉम टूशेट लासे वीडियो में डिसकस करने वाले हैं मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम इस इंप्लेक्स मादर तो क्वेश्चन है आपको मिनिमाइज दे रखा अब्जेक्टिव फंक्शन जो इसमें है जाड इक्सवन माइनस एक्सव इसमें जो फर्म लेके बैठीए ताकि आपको एक्सटेप क्लियर हो जाए पूरा वीडियो फ्लो में देखेंगे देखेंगे तो कन्फ्यूज हो जाएंगे तो तो इसलिए रिजिस्टर और पैन लेके बैठें जब भी निमेरिकल का कोई भी वीडियो अपलोड होता है तो एक एक स्टेप को साथ साथ फोलो करते जाएं लाकि एक बार में ही आपको निमेरिकल क्लियर हो जाएं तो हम कैसे सॉल्व करेंगे इसे मिनिमाइज दे रखा है त deep blue three x two are plus finns has an इरे हो की तो सारे साइन क्या हो जाएंगे चेंज हो जाएंगे यह प्लस का है equal to 12 less than equal to 10 ठीक है तो इसको हम convert करेंगे जब भी हमें less than दे रखा होता है तो हम जो variable क्या करेंगे add करेंगे ठीक है जो हम slack variable करेंगे वो add करेंगे जब हम जब हमें less than equal to दे रखा होता है less than धियान रखना है तो हम plus करते हैं और जब हमें greater than दे रखा होता है तो हम minus करते हैं ठीक है तो जब plus करते हैं तो slack variable बोलते हैं और जब minus करते हैं तो surplus बोलते हैं तो यह चीज़ आपको धियान रखनी है तो चलो equation create करी पहली एक्वेशन पहला कांस्टेंट हमें क्या रखा 3x1-3x3-7 तो इससे क्रिएट हो गया हमारा 3x1 एजटी लिख दिया अब स्लैक वैरियेबल हमने एड़ करा है एस वन ठीक है सेकिंड वाले में एक्स1-x2 है तो एजटीज लिख दिया एक्स3 नहीं है स्पेस शोड दिया है और एस-2 एड़ कर दिया है नेक्सट वाले में पूरा लिख दिया जो वैरियेबल दे रखिया एस तरी तीन वैरियेबल आए है और तीनों ही पॉसिटीव बीर ग्रेक्षाश सिरां ध Darth ऑमहें च्कारें में रिप्रेजेंट करेंगे भाष्स में आपको कैसे לפذ announcements करना से में आड़ से मैट्रिक्ष कार में ऐगा मेट्रिप्रेज करना होगे तो हमारे पास यहां कितने variable है 6 variable है तो जो 6 के constant है वो A के elements बनेंगे A matrix के elements बनेंगे देखो पहले हमें X1 के लिखने है पहली value line में सब के X1 है इसका 3 minus 2 constant है इसका minus 4 है तो हमने जो भी variable के आगे values थी वो हमने यहां लिख दी है ठीक है 3 minus 2 minus 4 यहां है हमने लिख दी ऐसे ही हमें बाकी का लिखना है X2 का आप देख सकते हैं यहां पे value ठीक है X2 को देखो यहां कुछ नहीं है लेकिन sign का ध्यान रखना है अगर positive होता तो खाली 1 लिखते यह negative का sign है तो क्या हैगा minus 1 तो ऐसे हमने X2 के लिख दी है और 1 ठीक है लास्ट वारी equation में इसलिए यहां पे 1 आया है और हम X में क्या लिखेंगे X के element क्या लिखेंगे जो सारे हमारे variables हैं वो हमने लिख दिया है और B में क्या आएगा B भी क्या उनसे आएगे जो हमारे left side पे जो दे रखे हमें constant 712 और 10 712 और 10 यह हमने यहां लिख दिया है ठीक है तो यहां हमने S1, S2, S3 को add करा है तो इसलिए यहां पे हमने क्या लिए है 0S1 प्लस 0S2 0S3 ठीक है इनकी कोई values हमें नहीं दे रखे इनके आगे variable तो इसलिए यहां पे 0 लगा है अब चलते हैं आगे अब हम इससे simplex table बनाएंगे simplex table कैसे बनानी है पहले जो हमारे basic variable है S1, S2, S3 वो हमने लिख दिया है एक एक चीज़ आपको ध्यान रखना है CB, XB, CJ अब यह कैसे कैसे value इनकी वो हम देखते है तो CJ दे रखा है आपको यह CJ कहां से आया है तो यह मैं आपको पहले बता देती हूँ कहां से आया है जो CJ की value है वो आपकी आई हो objective function में से यह जो आपको objective function है ठीक है X की 1 की value कैसे minus 1 constant जो है X2 के आगे कैसे 3 और X3 के आगे कल कैसे minus 2 और S1, S2 के आगे कैसे 0 तो वही चीज simplex table में यूज की गई है कहां CJ जो क्या है 1, 2, 3, 4, 5 ऐसे करके represent करेगा ठीक है यह दो को values लिख दी है कितना समझ में आ गया S1, S2, S3 क्या थे 0, 0, 0 लिख दी है XB क्या है जो हमारा B वाली matrix यह दिख रहा है B की value 7, 12, 10 तो वही चीज का इस्तवाल किया गया है यहां पर XB की जगा हमने क्या लिख दिया 7, 12, 10 लिख दिया है 7, 12, 10 लिखने के बाद अब यह X1, X2, X3 जो है S1, S2, S3 इनकी values कहां सही जो हमने matrix लिख दीना अभी A की जो बनाई थी हमने A की जो matrix बनाई थी जो हमने equation में से जो मरपास तीनों equation थी उसमें से जो values लिखी थी यह वही यह values है आप चाहिए मिला सकते है देखो पहले वाले में क्या है 3, minus 1, 3, 1, double 0 तो मैं आपको दिखा देती हूँ आपको समझ में आ जाएगा यह देखो यह रही यह matrix है 3, minus 1, 3, 1, double 0 फिर्स्ट रो देखना पहले ठीक है सेकिंड वाले में क्या है minus 2 सेकिंड वाले में क्या है minus 2, 4, 0, 0 1, 0 और यहां यह है तो आप यह match कर सकते है सेम वही values है ठीक है समझ में आगे है इतना समझ में आया कि कैसे करना है यहां मैंने लिख भी दिया कि यह जो values है यह objective function में से ली गई है ठीक है अब हमें incoming variable vector देखना होता और outgoing vector कि कौन सा vector हम हटाएंगे और कौन सा vector हम लेके आएंगे कहां basic variable के तो हमें दो values निकालनी होती है यह जड ठीक है जड निकालना होता है और delta j निकालना होता है ठीक है अब यह कैसे values निकलेंगी वो मैं आपको बताती हूँ कि कैसे आपको value निकालनी है तो यह सब बात में देखेंगे minimum ratio वगरा पहले हम z और delta j देख लेते हैं यह मैंने formula लिख दिया है आपके लिए तो आप यह formula follow कर सकते है z निकालना formula क्या है cb into xb ठीक है cb into xb तो cb यह रहा आपका xb यह रहा तो 0 into 7 0 into 12 0 into 10 और सब को क्या कर देंगे add तो 0 से किसी भी digit की multiply होती है तो 0 आता है तो z हमारा क्या आगया 0 ठीक है यहाँ 0 था 0 आया कोई भी value आ सकती है 1,2,3,4 कुछ भी आ सकते है negative भी आ सकते है अब आगया delta j पे आते है delta j का formula क्या है cb into j minus cj ठीक है sorry cb into xj ठीक है cb multiply xj minus cj तो cb क्या है हमारा cb क्या था 0 0 0 था लिख दिया ठीक है xj का मतलब क्या है अब यहाँ पे x देखो यहाँ पे x1,x2 यह आपको लेने है ठीक है यह सारे लेने हैं आपको क्या-क्या x जो xj लिखा x1 ने लें बार x2 की values लिखने हैं x3, x1, x1, x2 x3 तो जो values मैंने निका लिए मों मैं आपको बता देती हूँ ठीक है और यह वाली values आई हैं solve करके डेल्टा जे को तो देखो पहले हमने लेखा डेल्टा जे ध्यान से देखना डेल्टा जे मनदा हम डेल्टा 1 की value निकाल ले हैं formula यह है cb वही रहेगा xj की जगा x1 आगया यह multiply का sign है ठीक है confuse मत हो ना cj मतलब c1 तो cb की value 0 0 थी हमने लिख दी अब x1 की value क्या है 3 x1 की value क्या है 3 minus 2 minus 4 तो वो हमने यहां लिख दिया 3 minus 2 minus 4 और minus c1 ठीक है c1 मतलब यह जो हमें उपपर objective function है ठीक है minus और इसका खुद का minus है तो bracket में हमने क्या लिख दिया है minus 1 लिख दिया है minus 1 लिख दिया हमने तो 0 से multiply 3 QE 0 आया फिर 0 into minus 2 0 minus का सायने इसलिए minus आएगा 0 into 4 0 और minus minus plus तो यहां answer क्या आगया 1 आगया clear हुआ अब हम delta 2 निकालेंगे तो x की जगा x2 आजाएगा c2 आजाएगा cb वही रहेगा अब हमने x2 लिया x2 की values यह है यह हमने लिख दिये ठीक है और c2 के आएगा 3 c2 के आएगा हमारा 3 तो वो values हमने डाल दी फिर दुबारा से 0 से सब की multiply होगी 0 होना है minus का 3 आगया यह ठीक है clear हुआ similarly delta 3 निकाल लिया हमने तो यह x3 आ जाएगा values डाल दी cb वही है x3 चेंज हो जाएगा और c3 की value minus 2 दे रखिए अब आप table देख सकते हैं ठीक है आप table draw कर लेना खुद से भी करना तो समझ में आ जाएगा तो ऐसी हम क्या करेंगे x1, x2, x3 निकाल लिए फिर उसके जगा s1, s2, s3 आ जाएगा और सब की values आ जाएगी ठीक है तो s1, s2, s3 आपको निकाल के देखने है जो कहलाएंगे आपके delta 4, delta 5, delta 6 तो answer आपका 00 आएगा आप चेक कर सकते हैं खुद से ठीक है तो यह values मैंने यहां लिख दी है delta j की value क्या क्या ही 1, minus 3, 2, 0, 0 अब गर यह सारा positive आ था ठीक है तो हमारा question है खतम था लेकिन इसमें एक digit हमारी क्या आ गई negative आ गई अगर हमारी एक भी digit negative आ रही है तो अभी हमें से आगे solve करना पड़ेगा ठीक है अब जो digit आ रही है जिसमें negative आ रहा है हमारा ठीक है किसमें आ रहा है negative इसमें आ रहा है तो यह हमारा incoming vector कहलाएगा क्या कहलाएगा incoming vector कहलाएगा तो जिस भी आपके delta में minus आ रहा है वो आपको क्या कहलाएगा incoming vector कहलाएगा तो यह इतना clear हुआ अब इसके बाद हमें क्या निकालने है minimum ratio निकालने है तो minimum ratio कैसे निकलेगी तो इसका फॉर्म रहता है xb divided by xk ठीक है और जिसमें xk जो है आपका वो क्या होना चाहिए greater than 0 होना चाहिए xk क्या होना चाहिए greater than 0 xk क्या है जो हमारा incoming vector है वो ठीक है तो यहां पर minus है minus है डिवाइड होगा नहीं तो यह column खाली रहेगा अब यहां 12 की डिवाइड होगी किस से फोर से तो 12 की डिवाइड होई 3 और 10 की डिवाइड होई 3 से तो यह 3.3 something आएगा तो हमें minimum ratio लेने तो minimum ratio क्या आगई हमारी 3 आगई है क्या आगई है 3 तो अब जो हमारा minimum ratio वाला जो आगया है वो कौनसी वाला हमारा variable आया है s2 वाला तो s2 वाली जो यह सारे जो यह elements है तो यह s2 हमारा क्या हो जाएगा outgoing vector तो s2 हट जाएगा अब जब next table बनाएंगे तो उसमें s2 की जगह क्या आजाएगा x2 आजाएगा ठीक है s की जगह क्या जाएगा x आजाएगा clear हुआ क्या काम करना है हमें ratio निकाल नहीं है तो जो समें minimum वाली ratio की जो उसके पोजिट में variable होगा वो हमारा outgoing vector क्या लाएगा ठीक है तो clear हुआ इतना अब हम चलते हैं table की दरफ कि हमें cable कैसे ड्रॉ करनी है अब यह आ गई हमारी second table ठीक है second table ड्रॉ करी पहले काम तो वही करना है आपको वही चीज बेसिक variable cb xb cj cj वही objective function के जो values थी वह यहां पर पूरा x1 x2 x3 यह हमने लिख दिया है ठीक है अब यहां पर outgoing vector था क्या s2 था वह भड़ गया देखो यहां पर क्या आ गया x2 आ गया ठीक है क्या आ गया x2 s1 x2 s3 ठीक है s1 x2 s3 अब यहां पर भी आपको क्यान करना है values निकालनी है तो values कैसे निकालेंगे हम पहले हम previous table की तरफ चलते हैं जो हमारी पुरानी टेबल थी तो जहां पर यह दोनों table intersect करती है तो यह जो दोनों table है यह कहां intersect कर रही है कहां पर इस four पर तो यह इसका क्या कहलाएगा main element ठीक है तो जो main element है वो जब हम second table बनाएंगे जो दूसरी table बनाएंगे उसमें one होना चाहिए तो one अब हमें इस four को क्या करना है one बनाना है next वाली टेबल में तो वो हम कैसे बनाएंगे दियान से देखना यहां row operation का हमें use करना है अगर आपने matrix का जो chapter है वो करा होगा तो आपको जरूर आता होगा row operation नहीं भी आता तो clear हो जाएगा तो हमें क्या करना है four की जगा one ले लेकर आना है वो कैसे लेकर आएंगे हम यह देखो हमने यहां आरवन को ठीक है जो हमारी रोवन है उसको रीप्लेस करेंगे ठीक है आरवन प्लस आटू तो यहां हम रीप्लेस करना है पहले किसको रवन को ठीक है किसको रीप्लेस करना है आरवन को रीप्लेस करना है पहले हम वो जान लेते हैं कि 4 की जगा 1 कैसे है यहां पर हम divide करेंगे क्या करेंगे हम divide करेंगे ठीक है कैसे देखो previous table में जाना है पहले हमें main element क्या था 4 था main element क्या था 4 अब इस 4 से पूरी row को divide कर देंगे हम ठीक है कहां से xb से करना है आपको divide कहां से करना है xb से divide करना है 4 से 12 divide हुआ 3 आ गया ठीक है माइनस 2 से 4 divide हुआ minus 1 by 2 तो इस वाली रो को पूरी को ठीक है cb को छोड़के इस वाली पूरी रो को किस से डिवाइड करना है आपको जो main element आ है 4 अब यहां कुछ भी हो सकता है वो तो डिजिट के ओपर matter करता है कि exam में कौन सी डिजिट आएगी ठीक है तो देखो इस सब को divide करा कितना आ गया यह 3 माइनस 1 by 2 ठीक है 100-1 by 40 तो यह values आ गई हैं आपकी clear हुआ अब हमें करना है क्या replacing करनी है ठीक है यह one है और इसके जो opposite में होंगे ठीक है r1 और r3 यह 0 होने चाहिए यह कैसे होंगे अब हमें replacing करना है हम यहां पर ठीक है तो r1 की value डाल दी हमने जो previous वाली थी जो प्रीवेस वाली टेबल में थी ठीक है आप टेबल देख लेना आपके सामने पेपर रहेगा तो आप आप देख लेना और r2 में जो आप हमारी नहीं वाली वैल्यूस आई है वो करें तो यह प्लस करना है प्लस करके 7 3 10 3 और माइनस वन बाय टू एल्स हम लेंगे ठीक है माइनस वन बाय टू है यह तो कितना हो जाएगा यह प्लस माइनस माइनस टू थ्री जा 6 माइनस 1 बाय 2 तो कितना आगया 5 बाय 2 तो ऐसे सॉल्फ करके यह आगया है माइनस 1 1 0 तो ऐसे सॉल्फ करके यह वैल्यूस आ गई है किसकी r1 की तो हमने r1 की जगह यह वैल्यूस यहां पर लिख दी है लिख दी अब हम यहां क्या करेंगे r3 को रिप्लेस करना है तो उसके तègुनिकान सब्सक्राँ में तरहें जैशन और तक 3 खरी Жै. तो हम क्याराइशन हुम्हां करता है तिह प्लस करने पर एक बनिए भी कर्ट करें सब्सक्राइब है जैंने क्सक quelle प्लस म्न इस की सब्सक्राइब полож थिए टो यहारथी के वैली इसथी में यह है तो यह ज्म और पिल सकते हैं और फिर वो माइनस होंगी ठीक है प्लस होगा तो माइनस माइनस होगा तो प्लस अब हम इसमें फिर से वही करेंगे ठीक है क्या जेड की वैल्यू निकालनी है और डेल्टा जे की अब जेड की और डेल्टा जे की वैल्यू मैंने आपको निकालना सिखा दी है यहां देखिए यह जो म यहां पर आप Z निकालेंगे और डेल्टा जे निकालेंगे मैं डिरेक्ट लिख दिया है अब यह काम आपका है यह आपको करना है तो यहां Z की वैल्यू आ रही है और डेल्टा जे की वैल्यू आ रही है क्या मैंनेस वन बै टूजिरो टूजिरो फ़ोर जेरो Fitz लॉजरो तो फिर भागी यहां पर यहां पे प्र जो डेल्टा जे की वैल्यू आ गई है फिर से मैंनस आ गई है अगर पॉजिट्टिव नहीं खत्म था फिर से वही एक रहीों यह दोनों तो negative वालें तो यह तो ignore हो जाएंगे तो यहां पर किसके आ रहा है 4 आ रहा है तो यह select हो जाएगा main element इस बर आपको क्या आगे अब 5 by 2 अब फिर दुबारा से table बनेगी ठीक है दुबारा से table बनेगी फिर 5 by 2 से divide होगा सारा अब देखो यहां पर x2, s3 और x1 आ गए हैं सेम चीज आपको repeat करनी है आपको फिर यहां पर फिर z की और delta j की value निकलेगी देखो यह आगे step है कि आपको PDF मिल जाएगी इसकी साथ में r2 और r3 ठीक है यहां पर r2 और r3 की value निकालके यह मैंने डाल दिया इसमें प्रीवेस वाली values यूज करके तो अब देखो यहां पर जो है यह positive आ गया है क्या गया यह positive आ गया है अब सारे positive आ गए अगर आपको first step में positive आ जाता है सारा तो question वही कतम है last में आपको क्या line लिखनी है कि सारे delta जे greater than equal to zero आ गए तो optimal solution पर हम पहुँच चुके है तो यहां पर minimize z ठीक है तो value जो है यहां पर देखो यह maximize क्या है हमने maximize कर लिया था function तो minimize पर हम जाएंगे तो यह क्या जाएगा minus 11 ठीक है x1 की value क्या आई है x1 की value आई है 4 ठीक है x2 की value आई है 5 और x3 यहां है नहीं तो क्या हो जाएगा हमारा zero हो जाएगा ठीक है question बहुत lengthy है पीडियाफ आपको मिल जाएगी ठीक है थोड़ा समझने में शायद आपको problem हो क्योंकि starting मैंने कोशिश तो करी है कि मैं आपको clear कर दूँ बिना मतलब starting चेप्टर कर आए तो I hope आपको यह clear हो गया होगा अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like it share it and subscribe my channel thank you